नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर की ऑस्ट्रेलिया में हुई उस प्रेस वार्ता के बारे में जिसमें उन्होंने भारत रूस संबंधों का खुलासा करते हुए पश्चिमी देशों को क्या खूब जवाब दिया है। विदेश मंत्री डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर ने भारत और रूस की रणनीतिक और रक्षा साझेदारी को सही ठहराते हुए कहा है कि पश्चिमी देशों ने दशकों तक भारत को हथियारों की आपूर्ति नहीं की। विदेश मंत्री ने कहा कि पश्चिम ने सैन्य तानाशाही वाले भारत के पड़ोसी देश को अपने भागीदार के रूप में वरीयता दी। उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में देश, भविष्य के हित और वर्तमान स्थिति को देखते हुए ही निर्णय लिए जाते हैं। सोमवार 10 अक्टूबर को Canberra में विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने अपने ऑस्ट्रेलियाई समकक्ष Penny Wong के साथ एक संयुक्त प्रेस वार्ता में कहा कि भारत के पास पर्याप्त मात्रा में Soviet और रूसी मूल के साजो सामान मौजूद हैं। उन्होंने इसके लिए भारत के प्रति पश्चिमी देशों की नीति को जिम्मेदार ठहराया है। विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि भारत और रूस के बीच रिश्ते भारत के हितों को बेहतर ढंग से साधते हैं। उन्होंने कहा, हमारी सेना के पास Soviet और रूसी मूल के हथियारों की खासी संख्या है और दशकों से इस सैन्य साजो सामान की संख्या बढ़ती रही है। इसके कई कारण रहे हैं। कई दशकों तक पश्चिम के देशों ने भारत को कोई हथियार सप्लाई नहीं किया। इतना ही नहीं, उन्होंने हमारे बजाय हमारे पड़ोस में मौजूद सैन्य तानाशाही का समर्थन किया। हालांकि विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने पाकिस्तान का नाम नहीं लिया, लेकिन साफ है कि उनका संकेत पाकिस्तान की ओर ही था। बता दें कि शीत युद्ध के दौर में पाकिस्तान की पहचान अमेरिका के एक मजबूत सहयोगी के रूप में हुआ करती थी। ऑस्ट्रेलिया में बात करते हुए विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने कहा, हम सभी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अपने अपने हालात से निपटते हैं। हम वही फैसले लेते हैं जो हमारे देश के वर्तमान और भविष्य के हितों की रक्षा करते हैं।
और मेरी समझ में इस मौजूदा रूस यूक्रेन संघर्ष के संदर्भ में हर सैन्य संघर्ष की तरह इससे भी सीख मिलती है। मुझे यकीन है कि सेना में मेरे बहुत ही पेशेवर सहयोगी इसका बहुत ध्यान से अध्ययन कर रहे होंगे। एक ऑस्ट्रेलियाई संवाददाता ने विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर से पूछा था कि यूक्रेन में चल रही लड़ाई के कारण क्या भारत को रूसी हथियार प्रणालियों पर अपनी निर्भरता कम कर देनी चाहिए और रूस के साथ अपने संबंधों पर पुनः विचार करना चाहिए। विदेश मंत्री डॉक्टर जयशंकर ने पिछले महीने अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन के साथ संयुक्त प्रेस वार्ता में कहा था कि भारत को जब हथियारों की पेशकश की जाती है तो वह अपने राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रखते हुए विकल्पों पर गौर करता है। हथियारों के मामले में भारत को रूस प्रमुखता से आपूर्ति करता रहा है। यूक्रेन में चल रही जंग के बाद पश्चिमी देशों ने रूस पर तरह-तरह के प्रतिबंध लगा रखे हैं। इनमें से बहुत से प्रतिबंध वित्तीय लेन देन से जुड़े हुए हैं। हथियारों की खरीद फरोख्त में भारत और रूस को कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। दोनों ही देश इस कोशिश में लगे हुए हैं कि भुगतान करने का कोई नया तरीका निकाला जाए। मालूम हो कि भारत में रूसी राजदूत डेनिस अलीपोव ने कहा था कि रूस ने वॉशिंगटन के दबाव और अमेरिका के नेतृत्व वाली पश्चिमी देशों के प्रतिबंधों के बावजूद अपनी सबसे उन्नत और लंबी दूरी की सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रणाली S-400 भारत को समय पर दे दी है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल को देखिए, इसे साझा कीजिए और हाँ, इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।